आमिर खान के लिए 2019 का क्रिस्मस बुक कर ही लीजिए क्यूंकि धर्मा प्रोडक्शन्स के साथ मिलकर आमिर खान 2019 में धमाका करेंगे ये तेह हो चुका है फिल्म फेयर की एक exclusive report की मानी तो आमिर खान और आलिया भटकरन जोहर की ओशो बायोपिक की तयारी शुरू कर चुके हैं और आमिर की हर फिल्म की तरह ये फिल्म क्रिस्मस पर दस्तक देगी प्रजनी शोशो पर बन रही इस बायोपिक में आलिया भटमा आनंद शीला का किरदार निभाएंगी और इसे डाइरेक्ट कर रहे हैं कपूर एंड संस फेम शकुन बत्रा हाला की पहले खबर थी कि आमिर को फिल्म की स्क्रिप्ट से काफी दिखकते हैं और उन्होंने काफी बदलाव डिमांड किये हैं लेकिन अब ये तेहे की फिल्म का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है आमिर खान इस फिल्म के लिए लिटेस देना शुरू कर चुके हैं बायोपिक पर तेजी से काम चल रहा है और इसकी शुटिंग दिसंबर से शुरू हो जाएगी दिल्चस्प ये है कि अजय देवगन, शाहरुक खान, वृतिक रोशन सब बायोपिक की शुटिंग कर रहे हैं लेकिन ये भी सब जानते हैं कि आमिर खान जब भी आते हैं तैयारी के साथ आते हैं और अपना पिछला रिकॉर्ड तोडने के लिए आते हैं आमिर खान का पिछला रिकॉर्ड है दंगल के 371 करोड तो इस बार ये तैय मान कर चलिए कि आमिर खान कम से कम 400 करोड सक्ता तो खिलेंगे ही वहीं इस साल दिवाली पर उनकी ठग्ज ओफ हिंदुस्तान रिलीज होने की तयारी चल रही है यानि की यश्राज के प्रोजेक्ट में करोरों का मुनाफ़ा देने के बाद आमिर खान धर्म प्रोडक्शन्स के मुनाफ़े की तयारी करेंगे विल्चस पे है की धर्म प्रोडक्शन्स के साथ खान का पहला प्रोजेक्ट होगा देखिए धर्म प्रोडक्शन्स की आने वाली फिल्में प्रणपुमी फिल्म के लिए वरून धवन ने तयारी शुरू कर दी है इसे शशांत खेतान डाइरेक्ट करें हैं माना जा रहा है कि फिल्म शुद्धी का बदला हुआ रूप है और इसमें वरून धवन के साथ सारा अली खान दिख सकती है सिंबा फिल्म को रोहित शेटी डाइरेक्ट कर रहे हैं फिल्म तेलुगू फिल्म टेंपा का रीमेक है फिल्म में रणवीर सिंग और सारा अली खान दिखाई देंगे रमास्त्र अयान मुखर जी ये सुपहेरो फिल्म तीन भाग में बना रहे है फिल्म में रणवीर कपूर और आलिया भट, अमिताब बच्चन और नागार जुन के साथ दिखाई देंगे कलंग करन जोहर ने इस साल के सबसे बड़े मल्टी स्टार प्रोजेक्ट का एलान किया है कलंग को अभिशेक वर्मन गायरेक्ट कर रहे हैं फिल्म में आलिया भट, वरून धवन, सोनाक्षी सिंहा, आदित्या रॉय कपूर, संजैदत, माधुरी बीक्षिप दिखाई देंगे केसरी फिल्म सारागडी के युद्धपर बनी है फिल्म से अनुराग सिंग अपना डाइरेक्शन डेब्यू करने जा रहे हैं हाल ही में फिल्म के सेट पर आग लगने के बाद, फिल्म का बजट काफी बढ़ चुका है स्टुडेंट ओफ दाइयर दो फिल्म से अनन्या पांडे और तारा सुतारिया डेब्यू करने जा रही हैं इस बार फिल्म में टाइगर श्रॉफ दिखेंगे फिल्म की शूटिंग का पहला शेडिल देहरादूम में पूरा हो चुका है फिल्म को पुमीत मलहत्रा डाइरेक्ट कर रहे हैं रिलेशन्शिप ड्रामा अक्षे कुमार, करीना कपूर और दिलजीद दोसांजह, कियारा आडवानी, धर्म प्रोडक्शन्ज के अगले रिलेशन्शिप ड्रामा में दिखाई देंगे जिसे राज मेहता डाइरेक्ट करेंगे